गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सभी का बहुत स्वागत है IAS PCS by Exampur के यूट्यूब चैनल पर। बज रहे हैं सुबह के साढ़े चार। मेरा नाम है संस्कृति और मैं पढ़ाती हूँ पॉलिटी। आज के दिन की शुरुआत बहुत जबरदस्त, बहुत ताबड़तोड़ न्यूज से स्टार्ट करने वाले हैं। भारत को मिले हैं इस बार 2021 में, हेडलाइन में आप देख ही रहे होंगे, $87 Billion as a Remittance. ठीक है, भारत को मिले हैं $87 Billion Remittance में। चलो अब आप लोगों के लिए सबसे पहला क्वेश्चन, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओगे कि $87 Billion जो ये जो संख्या है, ये जो डिजिट है, वो इंडियन रुपीस में कितनी होगी। अगर इस पैसे को $87 Billion को अगर हम, अगर मैं कहूं या हम कन्वर्ट करें इंडियन रुपीस में, तो उसकी आज के समय पे वैल्यू क्या होगी। जल्दी से इस सेशन के खत्म होने के बाद सारे के सारे बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइएगा कि इंडिया को डॉलर में तो $87 Billion मिले हैं Remittance में 2021 में, लेकिन उसकी वैल्यू इंडियन रुपी में इतनी होती है मैम। चलिए तो सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखेंगे कि Remittance है क्या, है ना। सबसे पहले लॉटरी नहीं है, कतई ऐसा ना समझे कि लॉटरी है। जिनको पता है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं पता है तो सबसे पहले देखेंगे कि भाई साहब ये Remittance होता क्या है और कहाँ से पता चलता है, कौन ये डेटा इकट्ठा करता है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन डेटा इकट्ठा करती है। इन सारी की सारी चीजों के बारे में बहुत बेहतरीन तरीके से बात करेंगे। चलो ये देखो इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल भी है आपके सामने लगा हुआ है। और इससे पहले कि मैं सेशन आगे बढ़ाऊं, देखो सुबह के साढ़े चार बजे ना मेरा लाइव क्लास लेना पॉसिबल सा नहीं हो पाता है ना, और आप लोगों को अप टू डेट रखना होता है हमें करंट अफेयर्स से। तो कुछ समय पहले ये क्लासेस रिकॉर्ड कर दी जाती हैं ताकि क्या हो कि आप जैसे ही आंख खोलो आपको फटाफट से करंट अफेयर मिलने लगे। ठीक, तो जो बच्चे कहते हैं कि मैम कमेंट क्यों नहीं देख रही है, सुबह के साढ़े चार बजे अंधियारा रहता है, फ्लैट के बाहर निकलूंगी तो कुत्ते पैर पकड़ लेंगे मेरा। <laughs> चल ठीक है, तो इसलिए ये क्लास मॉर्निंग वाली रिकॉर्डेड होती है, दोपहर के साढ़े तीन वाली जो क्लास होती है वो मैं लाइव लेती हूँ। देखो क्या लिखा हुआ है, Indian world's largest, India world's largest recipient of Remittance received $87 Billion in 2021 World Bank ने कहा है। मतलब इस ये जो सारा डेटा आ रहा है कहीं ना कहीं उसका कनेक्शन वर्ल्ड बैंक से भी है, तो ये भी देखेंगे कि वर्ल्ड बैंक का क्या कनेक्शन है। और क्योंकि अब वर्ल्ड बैंक का नाम ले लिया है तो लास्ट में वर्ल्ड बैंक के बारे में भी जो बहुत सारी इंफॉर्मेशन होती है छोटी बड़ी, वो सबकी सब देख लेंगे। नाम मेरा एक बार और देख लीजिए।
जो भी नए बच्चे पहली पहली बार मेरा सेशन देख रहे हो। चलिए, हिंदी में भी लिखा हुआ है, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, पर एक बात मैं अपने तजुर्बे से आपको अगर बताऊं तो क्या है, जब भी Remittance की बात आती है ना, जब भी आती है, देखो पहली बात तो कि ये आपके प्री के लिए भी जरूरी है, मेंस के लिए भी और आपके इंटरव्यू के लिए भी, और इन जनरल आपको जानकारी होनी चाहिए अगर आप भारतीय हैं तो, ठीक है। अब जब Remittance की बात आती है तो हिंदी में ना Remittance को Remittance लिख देते हैं, रामे छोटी की मात्रा Remittance ऐसे करके लिख देते हैं। बहुत कम जगह आप देखोगे कि परदेशी वित्त प्रेषण लिखा आपको मिलेगा, ठीक है। परदेशी वित्त प्रेषण का मतलब होता है Remittance. ये वो पैसा होता है, डेफिनेशन भी देखेंगे, पहले आसानी से समझ लो, आसान भाषा में समझ लो, जो चीज कम मेहनत करके समझ आ जाए वैसा कर लेना चाहिए। देखो बहुत सारे लोग गए हुए हैं कहाँ, विदेश, भारत से बहुत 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 सारे लोग विदेश गए हुए हैं ना। अब वो वहां पे कमाई करते हैं और उसके बाद क्या होता है कि उनकी फैमिलीज रह रही है इंडिया में। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं ना जो खुद विदेश गए हैं लेकिन उनकी फैमिलीज तो इंडिया में ही रह रही है, खासतौर पे जो लेबर के काम के लिए जाते हैं, ठीक है। इन सारे वर्ड्स को अन्यथा मत लेना, ये सब स्टीरियोटाइपिंग के चक्कर में हमारे दिमाग में कुछ और ही इमेज होती है। एनीवे, ठीक है, तो वो विदेश जाते हैं लोग, पैसा कमाते हैं और अपनी फैमिली को वापस वो पैसा घर भेज देते हैं। तो अब ये पैसा भी तो आ रहा है ना इंडिया में, एक तो आ रहा है जो हम आप कमा रहे हैं, है ना, हम आप जो कमा रहे हैं वो पैसे का सारा यहाँ पे लेन देन चल रहा है, ठीक है। लेकिन एक पैसा भारत की इकोनॉमी में बाहर के लोग, जो भारतीय लोग बाहर काम कर रहे हैं और वो पैसा घर भेज रहे हैं और फिर उनके घर वाले खर्च करेंगे, तो वो भी तो ऐड हो रहा है ना, यही Remittance कहलाता है। एग्जाम्पल के लिए चलो रियल लाइफ एक्सपीरियंस, मतलब रियल लाइफ से एग्जाम्पल देती हूँ। मेरी एक बहुत खास फ्रेंड है, उनके पापा काम करते हैं कहाँ पे, आई थिंक कुवैत में काम करते हैं अंकल जी, ठीक है। अब अंकल जी तो कुवैत में है, मेरी फ्रेंड का घर इंडिया में है और वो उसकी मम्मी, उसके भाई बहन सब भारत में रहते हैं, ठीक है। अंकल काम वहां करते हैं, वहां पे कमाते हैं और पैसा यहाँ भेजते हैं। तो वो जो अमाउंट भेज रहे हैं अपने घर वालों को भारत में, वो Remittance का हिस्सा कहलाता है, वो Remittance कहलाता है, वो परदेशी वित्त प्रेषण कहलाता है। चलिए, आपके भी पहचान में बहुत लोग होंगे, ठीक है। तो इतने सारे भारतीय बाहर काम कर रहे हैं और इतना बढ़िया, मतलब बाहर का, बाहर तो सिर्फ लेबर क्लास नहीं और भी बहुत सारे लोग होंगे ना, लेबर मतलब सिर्फ लेबर के सर्विस सेक्टर में नहीं, और भी कई सारे सेक्टर्स में होंगे। तो इतना पैसा आ रहा है ना, इतने भारतीय बाहर है कि सोचो $87 Billion तो हमें बाहर से आए हैं देश में।
है ना। मतलब हमारे भारतीय भारत को छोड़ के दूसरे देशों में गए और इतने इतने सारे लोग गए, इतना काम किया कि एक साल में $87 Billion उन्होंने घर भेज दिया। बहुत बड़ा अमाउंट है। चलो अब देखो डेफिनेशन में देख लो, आप लोगों को बोर्ड पे दिख ही रहा होगा। हिंदी वाली से स्टार्ट करते हैं कि Remittance या परदेशी वित्त प्रेषण से आशय है किसी दूसरे देश में रह रहे, ठीक है, किसी दूसरे देश में रह रहे या कार्य कर रहे व्यक्ति द्वारा अपने देश में पैसे भेजना, है ना। कुल मिला के यही तो एग्जाम्पल था। चलो ये वाला वीडियो अब मैं अपनी फ्रेंड को भी भेजूंगी कि देखो मैंने तुम्हारा एग्जाम्पल लिया है वीडियो में, है ना। <laughs> इंग्लिश में भी देख लो कि नॉन कमर्शियल ट्रांसफर है। नॉन कमर्शियल का मतलब है कि अब किस कोई भी व्यक्ति अगर अपने घर के लिए पैसा भेज रहा है तो वो बिजनेस में थोड़ी ना लगा रहा है। कमर्शियल का मतलब होता है बिजनेस में लगाने के लिए, तो वो तो घर चलाने के लिए भेज रहा है ना पैसा, तो वो हो गया नॉन कमर्शियल, ठीक है। और क्या फॉरेन वर्कर या फिर मेंबर ऑफ डायस्पोरा कम्युनिटी, मतलब जो हमारे कौन रह रहे हैं, हमारे देश के सिटीजन बाहर रह रहे हैं, उनको डायस्पोरा बोलते हैं ना, ठीक है। और वो क्या कर रहे हैं, अपने घर पे पैसे भेज रहे हैं, हाउस होल्ड इनकम, ठीक है, इन देयर होम कंट्री और होमलैंड, ठीक है। Money sent home by migrants completes with international aid as one of the largest financial inflows to developing countries. ये बात तो कंफर्म हो गई, आई थिंक आप लोगों को क्लियर हो गई कि Remittance क्या होता है। आई होप, एक्सपेक्ट करती हूं मैं कि अब कभी भी Remittance से रिलेटेड अगर न्यूज आएगी या क्वेश्चन आएगा तो आप लोग उसे स्किप नहीं कर दोगे ये सोच के कि भाई ये तो नाम ही नहीं जानती मैं, ये तो पता ही नहीं है कौन सा नया सा शब्द बोल दिया, ठीक है। तो आई होप Remittance आपको समझ आया होगा। अब एक और बात है कि जो विकासशील देश है खास तौर पे, वहां से ही लोग बाहर जाते हैं, राइट। विकासशील देशों से ही अधिकतर लोग कमाई का जरिया नया नया ढूंढने के लिए बाहर जाते हैं, तो इसलिए विकासशील देशों में ना काफी ज्यादा बड़े अमाउंट में Remittance आता है। इसलिए भारत भी एक विकासशील देश ही है और भारत से भी बहुत सारे लोग बाहर जाते हैं, इसलिए क्या है भारत में इतना बड़ा Remittance आया है। इनफैक्ट पूरे विश्व में सबसे ज्यादा किसी देश को अगर Remittance मिलता है तो वो भारत ही है। चल, और इस साल भी भारत ने ही टॉप किया है $87 Billion से। बाप रे, मैं सोच रही हूँ ये इंडियन रुपीस में कितना होगा, कमेंट करके जरूर बताना, मैं आप लोगों के कमेंट पढ़ती हूँ। चलो अब देखो अब क्या लिखा हुआ है, फिर वही सारी चीजें लिखी हुई हैं कि भारत को कितना मिला है, $87 Billion मिला है। क्या क्या किस फॉर्म में, Remittance के फॉर्म में। एफडीआई अलग है, बाकी सारी चीजें अलग है, Remittance अलग है। ये अमाउंट केवल और केवल Remittance का है, मतलब हमने समझ ही लिया है Remittance का क्या होता है, ठीक है।
अब अलग-अलग जगह से मिला होगा, जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि मेरी फ्रेंड के जो फादर हैं, पिताजी हैं, अंकल जी क-, कुवैत में, ठीक है। अब लोग कनाडा में भी होंगे, लोग यहाँ भी होंगे, वहां भी होंगे, तो टोटल मिला के $87 Billion हुआ, ठीक है। तो अब सबसे ज्यादा किस देश से आया है? सबसे ज्यादा अमेरिका से आया है। $87 Billion का 20% के लगभग, 20% से ज्यादा ही कहाँ से आया है? केवल अमेरिका से आया है। मतलब इतने सारे भारतीय अमेरिका में हैं कि उन्होंने वहां कमाया और फिर अपने घर पैसा भेजा। इतने सारे लोग हैं कि इस डेटा में 20% का जो वेटेज है वो अमेरिका में रह रहे भारतीयों के पास है, ठीक है। उन्होंने 20% वेटेज बना लिया। ओके, अब फिर से वर्ल्ड बैंक का नाम आ गया। बार बार वर्ल्ड बैंक क्यों आ रहा है? क्योंकि ये जो Remittance की बात है, Remittance का कैलकुलेशन है, ये पूरा कैलकुलेशन, ये पूरी रिपोर्ट, ये पूरा डेटा वर्ल्ड बैंक निकालता है। ध्यान रखिएगा। अब इसका सीक्वेंस उल्टा करते हैं, अभी तक जो पढ़ा है उसके हिसाब से Remittance से संबंधित जो भी डेटा आता है सालाना, एनुअल डेटा या ये सारी चीजें, किस देश के पास कितना Remittance मिला उसको, कौन सा देश आगे है, कौन सा देश पीछे है, ये सारा डेटा कौन तैयार करता है, कहाँ से आता है? वर्ल्ड बैंक से आता है। ठंड रखना वर्ल्ड बैंक, ठंड रखना नहीं, ठंड तो वैसे ही है, शांति रखना, वर्ल्ड बैंक के बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो Remittance से रिलेटेड डेटा कहाँ से आता है, कौन बनाता है, कौन तैयार करता है? वर्ल्ड बैंक तैयार करता है। 2021 में भारत को कितना मिला हुआ है Remittance? $87 Billion मिला हुआ है, जिसका 20% तो भारत के पास केवल और केवल अमेरिका से आया है, ठीक। अब रैंकिंग में कौन कहाँ है? भारत फर्स्ट है, चाइना सेकंड है। चलो कुछ तो बहुत अच्छी चीज है जिसमें चाइना पीछे है, वरना ऐसा होता था ना कि चलो मैक्सिको थर्ड है, फिलीपींस फोर्थ है और इजिप्ट फिफ्थ है, ठीक है। ये रैंकिंग हो गई। भारत में सबसे ज्यादा Remittance आता है इसलिए इंडिया फर्स्ट, और वैसे भी इंडिया सबसे आगे ही होता है Remittance में, ठीक है। फिर सेकंड में चाइना है, थर्ड पे मैक्सिको है, फोर्थ में फिलीपींस है और फिफ्थ में इजिप्ट है। अब अगर आप लोगों का बहुत मन हो, क्योंकि सुबह से तो किसी को पढ़ने लिखने में इतना इंटरेस्ट होता नहीं है, पर अगर मन है तो क्या करना, मुझे जरा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिख के बताना कि इजिप्ट, मैक्सिको और फिलीपींस ये तीनों के तीनों देश किस कॉन्टिनेंट में आते हैं। जैसे इंडिया और चाइना एशिया में आते हैं, वैसे ही फिलीपींस, इजिप्ट और मैक्सिको कौन से कॉन्टिनेंट में आते हैं।
अब देखो, भारत के बारे में बात हो गई, Remittance के बारे में बात हो गई, Remittance क्या है इसके बारे में बात हो गई, देशों की रैंकिंग के बारे में बात हो गई। अब एक चीज जो हमने नहीं पढ़ी, छोड़ दी थी, वो क्या था? वर्ल्ड बैंक, है ना। वर्ल्ड बैंक के बारे में ऐसा मैं अपेक्षा करती हूँ कि आप लोगों को पता ही होगा, लेकिन बात हुई है तो चलिए एक बार रिवीजन कर लेते हैं, फिर बहुत शानदार तरीके से इस सेशन को रैप अप करेंगे और आप लोग अपने दिन की शुरुआत और बेहतरीन तरीके से, प्रोडक्टिव तरीके से करिएगा। चलो, वर्ल्ड बैंक क्या है, देखो लिखा हुआ है इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है ना, मतलब पैसे से संबंधित एक क्या है, अंतरराष्ट्रीय संस्थान है, है ना। और क्या है, लोन देता है, ग्रांट देता है किस प्रकार के देशों को, low middle, low and middle income countries को। मतलब कि जो वर्ल्ड बैंक है वो हाईफाई, जो पैसे के मामलों में बहुत हाईफाई कंट्रीज है, हाईफाई देश है, उन्हें पैसे नहीं देता है। आम तौर पे, प्राय तौर पे जो लो और मिडिल इनकम वाले देश होते हैं, कम और सामान्य जिन देशों की आमदनी है, सामान्य अर्थव्यवस्था है, बहुत अच्छी अर्थव्यवस्था नहीं है, उन देशों को लोन देने का काम किसका होता है? वर्ल्ड बैंक का होता है। ठीक है, कब कब बना वर्ल्ड बैंक, कब अस्तित्व में आया? 1944 में आया। ठीक है, किस प्रकार की संस्था है? अंतरराष्ट्रीय वित्तीय संस्था आप कह सकते हैं। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में है। वॉशिंगटन डीसी कहाँ पर है? अमेरिका। अमेरिका से मतलब यूएस में है, ठीक है ना। और डेविड मालपास जो है वो क्या है? वो वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट है। और हमारे ही देश की महिला अंशुला कांत जो है वो एमडी और चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर है, सीएफओ है, ठीक है ना। ई नहीं है, ये ध्यान से देख लीजिएगा, this is not E, F है, सीएफओ एंड एमडी है। कौन? अंशुला कांत। कहां पर? वर्ल्ड बैंक में। चलिए, तो आप सभी को भाई बहुत बधाई। आशा करती हूँ आप लोग भी क्या करेंगे, बाहर जाएंगे तो देश वेश को पैसा भेजेंगे Remittance के माध्यम से, चाहे जैसे भी, या इन सारी चीजों में क्या करेंगे, अपना भी रोल प्ले करेंगे। आईएएस क्यों, आईएफएस भी बनिए, फॉरेन सर्विसेज में भी जाइए, है ना। चलिए, अपने दिन की बेहतरीन शुरुआत करिए। आई होप आप लोगों को ये बढ़िया सी न्यूज़ बहुत अच्छी लगी होगी। ऐसे ही शॉर्ट वीडियोस के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ। तब तक के लिए जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, this is Sanskriti Jain signing off, take care.